Hello everyone, welcome back to my channel and welcome to preview and prediction of Marry My Husband episode number 10. So guys as expected episode number nine काफ़ी ही अच्छा था। कुछ सीन तो काफ़ी ही सेटिस्फैक्ट्री थे। फॉर एग्जांपल ये वाला सीन जब सडनली कांग जीवोन अपना फेस बदल के मिनवान की मदर को आजुम्मा बोल के बुलाती है उसकी इंसल्ट करने के लिए, और वो जो फर्दर उसकी इंसल्ट करती है मल्टीपल वर्ड्स ऐड करती है, ये सब मुझे काफ़ी स्मार्ट लगा। मतलब वो उसकी इस हद तक इंसल्ट करती है कि वो भूले से भी कभी उसको as a daughter in law accept ना करे उसके घर में, इसीलिए। और वो इसी हीटेड मूवमेंट को कंक्लूजन देने के लिए मिनवान को फ्लिप करती है। सो कलेक्टिवली मुझे ये सब सीन जो है काफ़ी स्मार्ट लगे एपिसोड नंबर नाइन के अंदर। इसके अलावा मुझे ऐसा लगता है कि we definitely need some more scenes of Kang Juwon and Jiu together because episode number nine खत्म हो गया है और एपिसोड नंबर टेन आने वाला है और अभी तक हमें इतने मिनिमम सीन्स मिले हैं कि हमारा दिल भर ही नहीं रहा है और एज सच हमें दोनों के बीच में फुल स्पार्क देखने के लिए नहीं मिल रही है। अभी तक भी चीज़ें वन साइडेड है, कांग जीवोन अपना दिमाग उसके साइड लेके जा ही नहीं रही है। And it's high time episode number ten कल रिलीज होने वाला है और फिर उसके बाद सिर्फ सिक्स एपिसोड रह जाएंगे, तो हमें उन लोग के ज़्यादा से ज़्यादा सीन इस एपिसोड में मिलना चाहिए, वरना ये हमारे साथ अनफेयर सी चीज़ हो जाएगी गाइस। तो खैर ये सब थे top glimpse of episode number nine और जो चीज़ें मुझे नहीं पसंद आई। वैसे मुझे तो काफ़ी चीज़ें आप लोग के साथ बात करनी है, बट because ये वीडियो प्रीव्यू एंड प्रेडिक्शन के लिए है, I can not wait further और मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा preview and prediction. So previous episode की बातें करने के लिए प्रॉब्लम मैं वेडनेसडे नाइट को लाइव जाने वाली हूँ, तो then we can talk about episode number nine and ten कि हमें क्या पसंद आया, क्या नहीं पसंद आया और अपकमिंग एपिसोड में क्या क्या होना चाहिए। So look forward to it. तो गाइज दैट्स इट, नाउ चलो शुरू करते हैं without waiting any further episode number ten का preview and prediction. Episode number ten खत्म होता है with a perfect back flip, जब कांग जी वॉन फ्लिप करके जमीन पे फेंक देती है मिनवान को उसके एक्शंस के लिए और उसके मदर की बेतुकी सी बातों के लिए। तो ये दिन तो यहीं पर खत्म हो जाएगा with lot of embarrassment to Minwan and his family. और मिनवान ये दिन अपने घर रिटर्न जाने के बाद डिसाइड करेगा कि वो कांग जी वॉन को बराबर करेगा या फिर he will take revenge. But क्या वो अपना रिवेंज ले पाएगा? नहीं। दूसरे दिन जब वो कांग जी वॉन से आर्ग्यूमेंट करने का ट्राई करेगा या फिर उसे इंसल्ट करने का ट्राई करेगा, कांग जी वॉन उस पर एक और बॉम्ब थ्रो करके उसे बोलेगी कि वो एक चीटर जैसा इंसान उसे कैसे इंसल्ट कर रहा है या फिर उससे कैसे चिल्ला के बात कर रहा है। मतलब कांग जी वॉन उसे अच्छे से बता दे कि नेक्स्ट एपिसोड में कि उसे अच्छे से पता है कि वो एक चीटर है और वो सुमीन के साथ चीट कर रहा है। और बिकॉज उन लोग की आर्ग्यूमेंट ऑफिस के अंदर होगी, ऑफिस के अंदर भी सब लोगों को पता चल जाएगा कि सुमीन भी चीटर है और मिनवान दोनों ही चीटर है, दोनों की इमेज पूरी टार्निश हो जाएगी। और जब सुमीन की न्यूज़ इस मैनेजर को पता चलेगी वो एकदम परेशान हो जाएगा, बिकॉज हमें तो पता ही है फ्रॉम वेरी फर्स्ट एपिसोड ये सुमीन के ऊपर लाइन मार रहा है और सुमीन भी इसे अच्छे से लाइन दे रही थी बिकॉज इसको प्रमोशन चाहिए था, इसे परमानेंट जॉब चाहिए थी इस ऑफिस में, बट ये सारी चीज़ें फेल हो जाएगी। इससे भी पता चल जाएगा कि सुमीन कैसे टाइप के इंसान है। तो खैर जब दोनों की इमेज टार्निश हो ही जाएगी तो मिनवान को भी ना सुमीन के अंदर थोड़े बहुत फ्लॉज दिखना स्टार्ट हो जाएंगे कि वो प्रिटी होने के अलावा और भी कुछ है भी या फिर वो सिर्फ एक प्रिटी इंसान ही है या उसे और कुछ आता है भी या नहीं। बट खैर उसे जितने भी फ्लॉ दिखे they are made for each other, दोनों ही इक्वली ट्रैश है। तो हमें नेक्स्ट एपिसोड में से यही देखने मिलने वाला है कि they will get more close, ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी। एंड आफ्टर ऑल कांग जी वॉन का मेन एम ही ये है कि सुमीन और मिनवान की शादी हो, बिकॉज यही एक तरीका है जिसके थ्रू कांग जी वॉन अपना इल फेट जो है वो सुमीन को ट्रांसफर कर सकती है, अदरवाइज वो उससे पीछे नहीं छुड़ा पाएगी, एस्केप नहीं कर पाएगी उस सिचुएशन से। तो ये जो दोनों का रिलेशन डिस्क्लोज भी होगा ना, ये कांग जीवन को इससे हेल्प ही होने वाली है, बिकॉज हो सकता है कि दोनों अपनी इमेज बचाने के लिए अब शादी कर ले। इसके अलावा प्रीव्यू के हिसाब से हमें देखने के लिए मिलने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में कि कुछ लोग मिनवान को किडनैप करेंगे और उसे टॉर्चर करने का ट्राई करेंगे। आई I mean mean, ये दो लोग कौन है हमें अच्छे से पता है, ये जियो के फ्रेंड्स है। तो जियो का ये ऑर्डर मिला होगा उन लोग को कि इसे थोड़ा बहुत टॉर्चर करो, उसका दिमाग ठिकाने पर लाओ ताकि ये कांग जीवन का पीछा छोड़े। तो यही होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में। और जियो ये सब करवा के कांग जीवन के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करने का ट्राई करेगा। मतलब नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि कांग जीवन और जियो स्कीइंग डेट पे जाने वाले हैं और तो और दोनों ऑफिस में भी कुछ टाइम साथ में स्पेंड करेंगे, जो कि कुछ लोगों के नज़र में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जियो के सिस्टर, और वो खुद जियो से अप्रोच करके उसे पूछेगी कि वेदर वो इंटरेस्टेड है कि नहीं कांग जीवन में। और मुझे ऐसा लगता है कि अपकमिंग एपिसोड में जियो के सिस्टर उसकी काफ़ी हेल्प कर सकती है कांग जीवन से क्लोज होने में। उसके अलावा लास्टली हमें एक और चीज़ देखने के लिए मिलने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में, दैट इज सुमीन किसी ऑफिस वर्क को मैसअप कर देगी और अपने आप को उस सिचुएशन से एस्केप करने के लिए, बिकॉज एनीवेज उसको ऑफिस से निकालने वाले होंगे, तो वो भागने का ट्राई करेगी, बट कांग जीवन उसको पकड़ेगी और उससे बोलेगी जो उसने मैस क्रिएट किया है वो समेटे अब खुद से ही। मतलब वो कुछ इतना बड़ा मैस करने वाली है जिससे यूरान को काफ़ी फर्क पड़ने वाला है और इस चीज़ में पार्क मिनवान भी समवॉट इन्वॉल्व होगा।